Hello and welcome to all, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से SSG gurukul के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और हिंदी के मूल मंत्र पर। मैंने आपको हिंदी रटवाई नहीं है, मैंने आपको हिंदी समझाई है और हिंदी के बहुत सारे मूल मंत्र मैंने आपको दिए हैं। एक ही बार मैंने आपको पढ़ाया है पूरे में और आपको हिंदी का बादशाह बनाया है। चलिए आज थोड़ा सा मूल मंत्र पर और बात करते हैं जिससे सभी बच्चे कुछ चीज़ें सीखते रहें डेली बेसिस पे। तो हिंदी के मूल मंत्र में आपको, जैसे मैं आपसे कहूँ कि आज बहुत बढ़िया मूल मंत्र देने वाला हूं, आपको सुन के मजा आ जाएगी। ये मूल मंत्र क्या है आप समझिए। मैं आपको कुछ क्वेश्चन देता हूं, जैसे मैंने लिखा है दिखावा, ठीक है। मैं आपसे कहूं दिखावा को तोड़िए तो कैसे तोड़ेंगे बताइए। दिखावा शब्द को आपको ब्रेक करना है। मूल शब्द क्या है और प्रत्यय क्या है, या संधि विच्छेद है, आपको जैसा मना है वैसा कीजिए। संधि विच्छेद है तो संधि विच्छेद बताइए, अगर उपसर्ग से जुड़ा है तो उपसर्ग बताइए, प्रत्यय से जुड़ा है तो प्रत्यय बताइए, और अगर आपको लगता है कि समास है तो समास बताइए। आप जल्दी से सोच लीजिए कि ये कैसे टूटेगा, इसके बाद मैं आपको बताता हूं। तो आप क्या करेंगे, ये जो प्रश्न मैं लिख रहा हूं इसको आप क्या करेंगे, मूल शब्द बताएंगे। इसका क्या बताएंगे, मूल शब्द, मूल शब्द बताएंगे। जितने भी मैं लिख रहा हूं इसका मूल शब्द बताएंगे, है ना। और इसके बाद अगर संधि है तो संधि बताइएगा, अगर उपसर्ग है तो उपसर्ग बताइएगा, है ना। अगर प्रत्यय से बना हुआ है तो प्रत्यय बताइएगा, और अगर समास से बना हुआ है तो समास बताइएगा। देखते हैं कितनी जानकारी है आपको हिंदी की, ठीक है। बड़ा प्यारा सा, तो मैं लिख रहा हूं दिखावा, आसान आसान लिख दे रहा हूं। मैं लिख रहा हूं लुहार, मैंने लिख दिया भगोड़ा, मैंने लिख दिया भगोड़ा, मैंने लिख दिया आपका लुहार, सुनार, भगोड़ा, दिखावा। और बताइए, और भी बहुत सारे जगह, भुलक्कड़, भुलक्कड़, ठीक है, है ना, भुलक्कड़ लिख दिया। तो ऐसे आपको और भी कर लेने हैं, ठीक है। तो जरा देखते हैं आप लोग, चलिए चार से कुछ क्वेश्चन देखिए, इन चार क्वेश्चन के आंसर बताइए, है ना। सोच लिया होगा आपने आंसर, तो सोच लिया होगा। चलिए आपको मैं आंसर बता देता हूं। ये मूल शब्द के साथ प्रत्यय से जुड़ के बना हुआ है। किससे जुड़ के बना हुआ है? प्रत्यय से जुड़ के बना हुआ है, है ना। अब जरा देखते हैं, ये जो दिखावा है इसमें मूल शब्द है देख। क्या है? देख। लुहार में जो मूल शब्द है वो है लोहा। अब आपके दिमाग में अगर सर ये बताइए, उल्लू बना रहे हैं आप हमें, ये देख है और ये दिखावा कैसे हो जाएगा? जब ये देख है और इसमें अगर प्रत्यय जोड़ेंगे तो देख हमने आवा कर दिया, हमने कर दिया देख प्लस आवा, तो देखावा हो जाएगा। ये दिखावा कैसे होगा? आप कह रहे हैं लोहा है इसमें, और अगर आप लोहे में आप जोड़ देंगे आर, तो ये लोहा है, लू कैसे हो जाएगा, लुहार कैसे हो जाएगा?
आप कह रहे हैं कि भगोड़े में मूल शब्द भाग है और इसमें जोड़ देंगे ओड़ा तो ये हो जाएगा भगोड़ा, जबकि ये भागोड़ा होना चाहिए था, है ना। ये भगोड़ा कैसे होगा? और लिखा है भुलक्कड़ और इसमें आप कह रहे हैं भूल होना चाहिए, और मान लीजिए अगर भूल लिख दिया जाए और इसमें अक्कड़ नाम का प्रत्यय जोड़ दिया जाए तो ये बड़ा ऊ है, ये छोटा ऊ कैसे हो गया? आप तो सर पागल बना रहे हैं, हैं? और एक और बात बताइए जरा सा, अभी जो भाग लिखा है ये ओड़ा लिखा है, हैं, तो भाग में अंतिम स्वर आ भी तो लगा हुआ है, तो आ और ओ मिल जाएगा तो कुछ बनेगा नहीं क्या? अब देखिए यहां पर भी आ है और ये भी आ, अरे भाई ऐसे तो आप संधि करते हैं, तो ला को तोड़ा जाए तो क्या टूट जाएगा, ला और प्लस आ, और फिर ये आ अक्कड़ का ये आ, तो ये आ आ क्या बन जाएगा, बड़ा आ, और ये बड़ा आ को ला से मिला देंगे तो ये ला नहीं बन जाएगा, तो ये भुलाकड़ नहीं हो जाएगा, भुलाकड़। क्या सर जी आप कैसी बातें कर रहे हैं, पता नहीं कौन सी हिंदी पढ़ा रहे हैं, हैं? चलिए मेरी बातें, अब आते हैं मूल मंत्र पर, है ना। ये मूल मंत्र की क्लास है जो आपको डेली बेसिस पे, है ना, पाँच पाँच दस दस मिनट की मिलेगी और आपको हर विषय की जानकारी देती जाएगी, है ना। और जो बच्चे हमसे पढ़े हुए हैं वो तो जान ही रहे हैं, जो पढ़े हुए हैं वो पिटिर पिटिर नहीं बोलेंगे, है ना। चलिए समझ लेना है, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, अगर ऐसे वीडियो और चाहते हैं तो कमेंट भी कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब जो मैं समझा रहा हूं इसको समझिएगा, है ना, कि कुछ प्रत्यय हैं, क्या है भैया, कुछ प्रत्यय हैं जो अपने अनुसार चलते हैं। जैसे आपको अगर प्रत्यय की बात करें तो आपको ये हमेशा याद रखना है कि मूल शब्द का प्रथम स्वर, सॉरी, मूल शब्द का अंतिम स्वर हटाकर जुड़ते हैं, मूल शब्द का अंतिम स्वर हटाकर जुड़ते हैं। ये बात आपको समझ में आई कि प्रत्यय की खास बात क्या है कि जो मूल शब्द होगा उसका अंतिम स्वर हटा देंगे और वो खुद जुड़ जाएंगे, है कि नहीं। तो मूल शब्द का अंतिम स्वर हटाकर जुड़ते हैं, हटाकर जुड़ते हैं। ये आपको बात समझ में आई? बताइए फटाफट से, ये बात आपको समझ में आई? बहुत बढ़िया। अब अंतिम स्वर होता क्या है? जैसे मैंने लिख दिया, मैंने लिख दिया आपको, मैंने कुछ भी लिख दो भाई, मैं लिख दिया चंपा, मैंने क्या लिख दिया भैया, चंपा, है ना। तो चंपा का ये जो चंपा है इसमें अंतिम स्वर क्या है, तो आप ये पा पकड़ लीजिए, है ना, ये व्यंजन को अलग कर दीजिए और स्वर को अलग कर दीजिए, तो ये हो गया आपका अंतिम स्वर। ये क्या हो गया आपका अंतिम स्वर हो गया। ये बात समझ में आई? और इसके साथ जो भी प्रत्यय आप जोड़ेंगे, इसके साथ आप जो भी प्रत्यय जोड़ेंगे, है ना, वो सीधे किसमें जोड़ना पड़ेगा आपको, इस पा में जोड़ना पड़ेगा, इसको हटा देना है। ये प्रत्यय का स्वभाव है, वो ऐसा ही करता है, ठीक है ना। तो ये स्वभाव तो आप जान ही गए प्रत्यय को, आपने रटा होगा प्रत्यय, मैंने कभी नहीं रटाया, मैंने कभी उपसर्ग प्रत्यय को रटाने की कोशिश नहीं करी है। शब्द निर्माण के चार तरीके हैं, संधि, समास, उपसर्ग और प्रत्यय। इसको पढ़ाया जाता है, ये व्याकरण की जान है।
चलिए अब मैं समझाता हूं, इसको समझिएगा, है ना। जैसे आपका लिखा है अक्कड़, क्या लिखा हुआ है? अक्कड़। लिखा हुआ है ओड़ा, लिखा हुआ है आर, लिखा हुआ है आवा, ठीक है, आवा। तो अक्कड़, ओड़ा, है ना, एया, आर, आवा, इस प्रकार से लिखा हो, ठीक है। और और कौन सा क्वेश्चन दिया था? अक्कड़, ओड़ा, आर, आवा, ठीक है, सही तो है। अक्कड़, ओड़ा, आर, आवा, अगर आपको ये मिल जाए, हैं तो बहुत सारे, आठ हैं, आठ में से आपको आज चार पढ़ा देते हैं। यदि आपको ये मिल जाए तो करना क्या है, इसको समझ लीजिए, बस मजा आ जाएगा आपको। समझते हैं, जैसे अगर आपको ये मिल जाए तो अगर मूल शब्द का पहला स्वर, सुनिएगा बड़ा मजेदार है, ये अगर मिल जाए, ये प्रत्यय हो तो, है ना, तो मूल शब्द का, मूल शब्द का का प्रथम स्वर बदलता है। मूल शब्द का क्या होता है? प्रथम स्वर बदलता है, बदलता है, और अंतिम स्वर हटकर खुद जुड़ जाता है। और अंतिम स्वर, ये तो स्वभाव है, ये लास्ट वाली लाइन लिख रहे हैं, और अंतिम स्वर को हटाकर हटाकर खुद जुड़ जाता है, खुद जुड़ जाता है। तो आप कहते हैं कि सर ये अंतिम वाली लाइन, यहां से यहां वाली जो लाइन है ये तो मुझे पता है क्योंकि प्रत्यय का नियम ही यही है, ये पहला वाला बता दीजिए तो मजा आ जाए। देखिएगा, लिखा हो छोटा आ या बड़ा आ, है ना, तो मूल शब्द का पहला स्वर इनमें से कुछ भी हो, है ना, तो हमेशा वो छोटे में बदलेगा, यानी कि छोटे आ में। ये बात आपको समझ में आई? नहीं समझ में आई तो भी मैं समझाऊंगा, बस सुनते रहना है आपको, है सुनते रहना। इसके बाद अगर आपका ए से एड़ी हो, ए से ऐनक हो, बात समझ आ रही है, या फिर ई कर लो, आ आ ई ई कर लो, आ आ ई ई, छोटी ई हो या बड़ी ई हो, ए से एड़ी या ए से ऐनक, यदि मूल शब्द का पहला स्वर इनमें से कोई आ जाए, इनमें से कोई आ जाए, तो वो हमेशा किसमें बदलता है? वो बदलेगा छोटी ई में। किसमें बदलेगा भैया? छोटी ई में। छोटी ई लगाना बच्चा है, छोटी ई में। ये बात समझ में आई? ये बात समझ में आई तो यस सर बोल देना है। मजा आए तो कमेंट में कमेंट जरूर करना, तो ऐसी वीडियो मैं और देता रहूंगा, आपकी हिंदी आपकी जीएस बादशाह बना दूंगा। अगला समझा, आ आ ई ई ए ए हो गया। अब देखना है अगर उ आए या बड़ा उ आए, ओ आए या औ आए, यदि मूल शब्द का पहला स्वर ये हो तो ये हमेशा किसमें बदलेगा? छोटे में। किसमें बदलेगा? ऊ में बदलेगा। तो ये किसमें बदल जाएगा सारा? तो आप कहेंगे सर छोटे ऊ में बदल जाएगा। आप कहिए सर प्रूफ करके बताइए तो माने, प्रूफ करके बताइए तो माने। चलिए मानते हैं भाई।
समझना, यहां पर मैंने लिखा देख, आराम समझना, देख और प्लस लिखा आवा। क्या लिखा मैंने? देख और लिखा आवा। तो यहां पर लिखा है आवा, अगर ये आवा प्रत्यय आया है तो यहां पर ये नियम लगेगा। अब देखिए देख में, देख में पहला स्वर कौन सा है? ए है। कौन सा स्वर है पहला? ए है। और ए कहां पर है? ये है। तो ये इनमें से चारों में से कुछ भी आए हमें क्या लिखना पड़ेगा? छोटी ई। तो देख में ये जो द है और इसमें क्या है? ए है, और ये फिर खा है और इसमें फिर आ है और इसमें जोड़ना है आवा। बात समझ में आ रही है? तो हमें क्या करना है, ये जो ए है इसको बदल देना है छोटी ई में। अरे हाँ कि ना, तो ये हमने छोटी ई कर दी। और ये जो अंतिम स्वर है मूल शब्द का, इसको हटा देना है और इसको इसके साथ जोड़ देना है। तो खा को सहारा देगा अब ये बड़ा आ, तो ये खावा हो जाएगा और ये दा जो है वो ई को मिल जाएगा, हाँ कि ना, तो ये हो जाएगा दी, हाँ कि ना। और ये फिर लिखा हमने ख और ये आधा था तो ये बड़ा आ लगा दिया तो लगा दिया दिखावा। बताओ समझ में आया? तो देख प्लस आवा कैसे दिखावा बना, मजा आई कि नहीं आई बताओ? आवाज नहीं आ रही क्या मेरी? आवाज आ रही है ना? हम्म ठीक है, आवाज आ रही, खरखराहट तो नहीं है, चलो ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई। अच्छा अब अगला देखते हैं। अगला हमने क्या देखा था? भगोड़ा। चलो भाई दूसरा देख लेते हैं, भगोड़ा भी देख लेते हैं, भगोड़ा भी देख लेते हैं। भगोड़ा, तो भगोड़ा को हमने कैसे किया था? भाग और प्लस ओड़ा, ये किया था। अच्छा अब देखिए ये भाग में बड़ा आ है और ये बड़ा आ किसमें बदल जाएगा? छोटे आ में बदलेगा। तो यहां पर हमने कर दिया भग कर दिया और ये है ओड़ा। अब आप देखेंगे इस गा, गा का अंतिम स्वर क्या है, तो आप कहेंगे आ है, तो आ को हटा देना है, इसको इससे जोड़ देना है, तो ये हो जाएगा भगोड़ा। ये क्या हो जाएगा? भगोड़ा। चलो एक और करके दिखाता हूं, बस मूल मंत्र समाप्त। मैंने कहा लोहा और धन आर, जरा से इसको करना है फटाफट देखिए। ओ है और ओ किसे बदलेगा? छोटे ऊ में। यहां पर ओ है ना, ओ, इन चारों में से कुछ भी है किसमें बदलेगा? छोटे ऊ में। तो यहां पर हमने कर दिया लू और हमने कर दिया हा, और ये हमने ये वाला स्वर तो हटा दिया और इसके बाद हमने इसको क्या कर दिया? जोड़ दिया। तो इसको जब जोड़ा तो ये हो गया लू और ये हो गया हार। तो देखा आपने कैसे चेंज हो रहा है? बताओ भाई, देखा आपने कैसे चेंज हो रहा है? मजा आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप ऐसी ट्रिक और चाहते हैं तो कमेंट में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए। अच्छा अच्छा कमेंट कीजिए, अच्छी अच्छी तारीफ कीजिए, अच्छे अच्छे आइए एसएसजी कोचिंग का ऐप डाउनलोड कीजिए और फटाफट से हमारे पेड बैच में भी जुड़ सकते हैं अगर आपका मन हो तो। Thank you very much.